जय हिंद, नमस्कार। आज मैं बात कर रहा हूँ ममता बनर्जी के Hindu विरोधी मानसिकता और हिंदुओं पर जो जुर्म करेगा, हिंदुओं पर जो जाति करेगा, हिंदुओं का जो नरसंहार करेगा, उसको ममता बनर्जी किस तरीके से पारितोषिक देती हैं, कैसे उसको मेडल देती हैं, कैसे उसको राज्यसभा भेजती हैं। मैं शाहजहां शेख की बात तो करूँगा ही, लेकिन आज ये समझिए कि पहले भी 2013 में एक व्यक्ति जो पाकिस्तानी मूल का है, ममता बनर्जी कैसे उसको पार्टी से जोड़ती हैं, राज्यसभा भेजती है। लेकिन ये संदेशखाली के बहाने मैं आज समझाने की कोशिश करूँगा कि ममता बनर्जी का, ममता बानो का चेहरा और Hindu विरोधी चेहरा और हिंदुओं पे दमित शोषण या उनको परेशान करने वाले व्यक्तियों का वो किस तरीके से समर्थन करती है और राज्यसभा भेजती है। आज मैं इतिहास से या फिर एक ऐसे व्यक्ति के बारे में आपको समझाने की कोशिश करूँगा जो जिसने हिंदुओं बहुत अत्याचार किया। और संदेशखाली तो एक अभी की, अभी का केस है, लेकिन 2013 में जो कुछ हुआ मोदी सरकार के आने से पहले, हिंदुओं किस तरीके से प्रताड़ित किया गया, उस व्यक्ति को किस तरीके से राज्यसभा भेजा गया, इस पूरे वीडियो को देखिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कमेंट के माध्यम से हमें बताने की कोशिश कीजिएगा। Hindu विरोधी मानसिकता, Hindu विरोधी नाम और Bengal में हिंदुओं के मन में जो डर है उस व्यक्ति के बारे में बात कर रहा हूं। मैं बात कर रहा हूं संदेशखाली में जो हिंसा हुई है और उसका जो सरगना है, जिसके आईएसआई से जिसका लिंक है, उसे ममता बनर्जी ने बनाया राज्यसभा का सांसद। संदेशखाली पर TMC जो कर रही है वही उसका डीएनए। आज इसको समझने की कोशिश करेंगे और आज आ, मैं चाहूँगा कि वीडियो को आप अंत तक देखें और समझने की कोशिश करें कि आखिर संदेशखाली में Hindu महिलाओं की आपबीती क्या है। और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर ये सच आप तक पहुँचे तो समर्थन कीजिएगा। संदेशखाली में Hindu महिलाओं की आपबीती सुनकर पूरा देश सन्न है, लेकिन Bengal के मुख्यमंत्री और तृणमूल कांग्रेस की प्रमुख ममता बनर्जी अपनी पार्टी नेताओं से सवाल तक नहीं कर पा रही हैं। दो गिरफ्तारी अलग हो गई है, उस पर मैं आऊंगा, लेकिन उल्टा वह उनको क्लीन चिट दे रही है और इसके लिए भाजपा आरएसएस को जिम्मेदार बता रही हैं। उन्होंने संदेशखाली को आरएसएस का बंकर कहा है। साथ ही अपने नेता शाहजहां शेख, जिसकी मैं बात कर रहा हूं, का बचाव करते हुए कहा है कि जमीन हड़पने और यौन उत्पीड़न का जो इल्जाम सामने आए हैं वो महिलाओं के दबाव में दिए गए हैं। अब ये सचिए, महिलाओं को दबाव में दिलाकर ऐसे बयान कौन लेगा? दूसरा, Supreme Court ने एक तरीके से आज ममता बनर्जी को क्लीन चिट दे दी है। तो ये ममता बनर्जी को मिली क्लीन चिट क्या कहती है? क्या वाकई Supreme Court तमाम मामलों में सो सोमोटो ले लेता है, तमाम मामलों में अपनी बात करता है, लेकिन संदेशखाली पर यह जो मौन समर्थन या इस पूरे दंगे, इस पूरे विवाद को लेकर Supreme Court चुप क्यों है, इसको समझना बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि तृणमूल कांग्रेस की सुप्रीमो किसी ऐसे शख्स का बचाव कर रही हैं जिस पर Hindu विरोधी घटनाओं में शामिल होने का इल्जाम है। बीते समय में भी वो कई बार Hindu विरोधी नेताओं का पक्ष ले चुकी हैं। इसके अलावा एक बार तो उन्होंने पाकिस्तान के जन्मे Hindu विरोधी नेता को राज्यसभा तक पहुँचा दिया था। उस नेता का नाम अहमद हसन इमरान था। आतंकी संगठनों से लिंक लेकर Hindu विरोधी हिंसा में अहमद हसन का नाम पुराना है। अहमद हसन इमरान का जन्म कथित तौर पर पूर्व पाकिस्तान के सिलहट के श्रीहट्टा के गाँव में हुआ था और बांग्लादेश के बनने से पहले 1970-1971 में पूर्वी पाकिस्तान से भागकर वो भारत आया था। इमरान ने पश्चिम Bengal में कलाम नाम की एक बंगाली पत्रिका में कार्यकारी संपादक के रूप में भी काम किया। हालाँकि बाद में उस पत्रिका को शारदा समूह के प्रमुख सुदीप्त सेन ने बेच दिया। इसके अलावा इमरान ने बांग्लादेशी दैनिक नया दिगंता के लिए भारत संवाददाता के रूप में काम किया था। आज नया दिगंता जमात इस्लामी बांग्लादेश का ये मुख्य पत्र है, आप समझिए। अहमद हसन इमरान के बारे में खुफिया एजेंसियों की जाँच कहती है कि उसने पाकिस्तान की आईएसआई से संबंध थे। वह अलीगढ़ Muslim विश्वविद्यालय में प्रति, प्रतिबंधित इस्लामी संगठन Student Islamic Movement of India यानी कि सिमी का सह संस्थापक सदस्य भी था। इसके अलावा उसने जमात इस्लामी, पहले जमात इस्लामी बांग्लादेश जेएमबी के नाम से भी जाना जाता था। जमातुल मुजाहिदीन और अन्य इस्लामिक आतंकी संगठनों के लिए भी वह व्यक्ति काम कर चुका है। खुफिया रिपोर्ट में यह भी बताया कि अहमद हसन इमरान 1977 के बाद नियमित रूप से बांग्लादेश में जाता था और जेएमबी आतंकियों से मिलता था। 2001 में अहमद हसन इमरान ने हावड़ा में Islamic Development Bank ID IDB द्वारा आयोजित इस्लामिक दर्शन पर एक सेमिनार में भाग लिया। वहाँ जेएमबी आतंकी गुलाम आज़म के बेटे ने कहा कि इस्लाम एक राष्ट्र से बड़ा है, यानी कि भारत से बड़ा है। इस सेमिनार में एक साल पहले इमरान की पत्रिका कलाम की ओर एक सेमिनार आयोजित किया गया था, जिसमें जमात के आतंकवादी अबुल कासिम अली और अबू जाफ़र ने भाग लिया था। ये ये आतंकवादी एक तरीके से देखा जाए तो। नली अखाली गाँव में Hindu विरोधी हिंसा करने वाला अहमद हसन इमरान तेरह फरवरी तेरह फरवरी 2013 को मौलवी रूहुल कुद्दुस की कथित हत्या को लेकर कट्टरपंथी इस्लामिक भीड़ ने नलिया खाली गाँव में हिंदुओं पर कहर बरपाया था। इतिहास की बात है, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है आपको बताना। उधर Hindu विरोधी हिंसा का मुख्य साजिशकर्ता असद हसन इमरान को बताया जाता है। इस लिंक में हिंसा में नेलाखारी गाँव के दक्षिण 24 परगना ज़िले के कैनिंग पुलिस स्टेशन परिसर के अंतर्गत आता है, जहाँ दस हज़ार लोगों की भीड़ ने एक नलिया खाली और पड़ोसी होरोभंगा, गोपालपुर और गोला गोला डोगरा गाँव में 200 घरों को, Hindu घरों को जला दिया था। रिपोर्ट बताती है कि तब ये भीड़ बड़ी संख्या में कोलकाता से ट्रक्स भरकर नलिया खाली लाई गई थी। भीड़ के हवाले हमले में कई पुलिस और अधिकारी भी गंभीर रूप से घायल हुए थे। उस दौरान जयनगर पुलिस स्टेशन के बैरूपुर क्षेत्र के एक दर्जन Hindu स्वामित्व वाली दुकानों को लूट किया, लूट लिया गया था। इसके बाद कैनिंग, जयनगर, कुलतली, बसंती पुलिस थाना क्षेत्र के आसपास के क्षेत्रों में भी हिंसा की सूचना मिली थी। बाद में तत्कालिक जिला खुफिया ब्यूरो डीआईबी ने जिला पुलिस अधीक्षक को दो पत्र की रिपोर्ट भेजी थी। मामला आ, संख्या, मैं देखिए मामले की संख्या बता रहा हूँ। मामला संख्या चौरासी, दिनांक उन्नीस दो दो हजार तेरह, आईपीसी की धारा तीन सौ चौरानवे, तीन सौ दो, तीन सौ सात, एक सौ तिरपन ए और शस्त्र अधिनियम की धारा पच्चीस और सत्ताईस के तहत यह सारा मामला दर्ज हुआ था, लेकिन कुछ हुआ नहीं, ध्यान रखिएगा। डीबीआई की रिपोर्ट में कहा गया था कि अहमद हसन इमरान के उकसावे के कारण विभिन्न स्थानों में बड़ी संख्या में Muslim युवा राजा बाजार, मोटिया ब्रुज, मोगराहाट, बसंती और अन्य स्थान पर इकट्ठा हुए थे। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि अहमद हसन इमरान और रहमान के बीच विवाद है, यदि हम रहमान से मिले तो उनकी अहमद हसन और लोगों गुप्त गतिविधियों के संबंध में अधिक जानकारी और सबूत इकट्ठा करने की पूरी संभावना, यानी कि आप ये सोचिए ये षड्यंत्र बहुत पहले चल रहा था जिसके कारण पूरा माहौल खराब हुआ था। सांप्रदायिकता उस समय फैल रही थी और रिपोर्ट में इस बात को कहा गया है कि अहमद हसन विदेशी धन इकट्ठा करता था और चोरी छुप के ऐसे हिंदुओं को, ऐसे घटनाओं को अंजाम देता था और ये India टुडे का में ये खबर छपी थी। खैर, TMC के अहमद को भेजा राज्यसभा। 2013 की हिंसा की घटना पर डीआईबी रिपोर्ट में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि अहमद हसन इमरान Muslim युवाओं को भड़काने और उनके बम अन्य हथियारों से संरक्षित करता था, उनको अलग अलग क्षेत्रों में भेजता था, जिम्मेदारी देता था। लेकिन इसके बावजूद रिपोर्ट्स के 2014 में Muslim समुदाय का समर्थन हासिल करने के लिए इमरान को तृणमूल कांग्रेस ने राज्यसभा के सदस्य के रूप से पुरस्कृत किया था। अब ये सोचिए, ये ममता का पूरा इतिहास है। ऐसे में सोचिए कि जब तृणमूल कांग्रेस आतंकवादी समूहों के संबंध रखने वाले आरोपित और हिंदुओं के खिलाफ हिंसा भड़काने वाले एक पाकिस्तानी नागरिक को राज्यसभा भेज सकती है, तो TMC प्रमुख द्वारा अन्य विरोधी विरो, अन्य Hindu विरोधी शाहजहां शेख की समर्थन देता, उनके यहाँ समर्थन देती, तो इसमें आश्चर्य भी नहीं है। और खासतौर से कि अहमद हसन जो है उसका नाम शारदा चिटफंड में भी था और हिंदुओं के खिलाफ हिंसा भड़काने में शामिल होने के अलावा शारदा चिटफंड में उसका नाम आया था। 2014 में TMC सांसद अहमद हसन इमरान से प्रवर्तन निदेशालय ने शारदा समूह के मालिक सुदीप्त सेन के साथ उनके संबंधों पर पूछताछ की थी। ईडी के अधिकारियों ने इमरान से सवाल जवाब भी किया था और बंगाली दैनिक कलाम कैसे चला रहा है, उसको फंड कैसे मिल रहा है, इसको लेकर भी सवाल जवाब हुए थे। तुष्टिकरण की राजनीति में जुटी TMC, गौरतलब है कि TMC वर्षों से Muslim समुदाय के तुष्टिकरण की राजनीति में लगी हुई है। आज संदेशखाली मामले में पीड़िताओं का दावा है कि इलाके की विवाहित Hindu महिलाओं को उनकी उम्र और सुंदरता के आधार पर उठाया जाता है और TMC के लोग संतुष्ट होने तक उसका रात दिन उत्पीड़न करते हैं। लेकिन Mamata Banerjee इन आरोपों से भाजपा आरएसएस की साजिश कहकर खारिज कर रही है, जो बिल्कुल हैरान करने वाली बात है। आखिरकार जब TMC अहमद हसन इमरान जैसे व्यक्ति का समर्थन कर सकती है तो आश्चर्य की बात नहीं होगी कि अगर पार्टी शाहजहां शेख को राज्यसभा के लिए नामांकित कर रही है और डाल रही है और उसके कामों पर पर्दा भी डाल रही है, तो ये समझिए कितना महत्वपूर्ण। और TMC का चाल चरित्र चेहरा मैंने आपसे उजागर किया। ये वीडियो आपको कैसा लगा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को आ, आ, लोगों तक पहुंचाइए, वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, नमस्कार।